इन्यन मॉम ओन ड्यूटी चानल के लिए सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को जरूर ट्लिक करें जिससे आप पाएंगे सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन तो आज मैं आपके लिए इतनी इंफॉर्मेटी वीडियो लेकर आई हूँ जिसे आपको पूरा देखना चाहिए और अगर आप पैरेंट है तो डेफिनेटली आपको देखना चाहिए क्योंकि आज कल के बच्चे बहुत स्मार्ट होगे हैं जैसे टेकनॉलेजी स्मार्ट क्योंकि हम यूज करते हैं तो बच्चे डिमांड करते हैं कि मम्मी मुझे भी चाहिए तो आप ऐसा सोचते हैं कि चलो थोड़ा देर बच्चे को भी देदे वह वीडियो देख लेगा यह सारी चीजे सोचते हुए हम देते कई बार सेक्यूरिटी रिजन के कारिंग भी हम जैसे बच्चे थोड़े से बड़े हैं तो हम उन्हें अगर फोन देते हैं तो हमें पता रहता है कि यार बच्चा यहाँ पर है वहाँ पर है राइट पर कई बार यह जो स्मार्टफोन है हमें कई सारी मुसीबितों में भी डाल सकता है जैसे कि आप सुभी को पता है कि आपने बच्चे के मुबाइल पर नजर रखें, वो भी उसके मुबाइल को हाथ लगाए बिना मतलब आपको ऐसा कुछ खास नहीं करना पड़ेगा, पर आपको पता रहेगा कि आपका बच्चा क्या कर रहा है मुबाइल में, क्या चीजे देख रहा है, जो चीजे वो देख क्या सही है उसके लिए, वो कौन सा गेम खेल रहा है, क्या वो गेम उसके लिए सही है, या फिर उसे आपको इतनी ही समय तक मुबाइल का अक्सेस देना है, तो ये सारी चीजे कैसे हो पाएंगे वो आज मैं आपको बताऊँगे, फेमी सेफ नाम का एक आप है, जो की Most Reliable Parent Control आप है, और मैं आपको बता दू, ये बहुत ही असान है आपके मुबाइल में और आपके बच्चे के मुबाइल में इस्टॉल करना, सिंपल से कुछ स्टेप से जिने आपको फॉलो करना है, और साती साथ आपको करना क्या है, वो मैं आपको बताती हूँ, वैसे मैं आपको तो यह एक trusted company है जिसे आप पूरी तरह से trust कर सकते हैं और यह एक ऐसा आप जो है इन्होंने बनाया है जिसे आप parent control आप बोल सकते हैं family safe यह उन्होंने ही बनाया हुआ है जो की काफी secure है safe है आपके लिए और आपके बच्चे के लिए अब आपको करना क्या है तो सबसे पहले आपको इनकी website पर जाना है जिसके link में नीचे description box में mention कर दूंगी और वहाँ पर जाकर आपको एक membership account खोलना है वहाँ पर आपको यह सारी चीजे जो है आपके budget के हिसाब से आपके plan के हिसाब से आपको purchase करनी पड़ेंगी और हाँ मैंने आपकी सब के लिए 20% off का coupon code नीचे description box में mention कर दिया है उसे use करिएगा तो आपके 20% off हो जाएंगे तो एक बार आपने वहाँ के website पर जाकर membership plan जो है उसे register कर लिया उसके बाद आपको यह जो आप है इसे download कर लेना है यह आपको Google Play और App Store पर RAM से मिल जाएगा इसे download कर लिजिए और उसके बाद आपको इसे install करना ह जो आप आप यूज करने वाले है वहाँ पर आपको parent की तरह register करना है और जो आपके बच्चे का mobile है उसमें as a kit आपको इस आपको download करके सब चीजे mention कर दीनी है बच्चे का नाम, age और साथी साथ आपको यह आप कुछ चीजों का access मांगेगा वो आपको दे देना है जिससे यह आप पुरी तरह से अच्छे से काम करके आपको सारी चीजे दिखा पाए, बता पाए इसलिए आपको यह सारी चीजों का भी access दे देना है अब parent के mobile में जो यह फेनी से आप download करके install किया गया है वहाँ से आप सारी चीजों को monitor कर सकते है जी हाँ बच्चे के mobile को आप इसकी वज़े से connected रहेगा आपके साथ और हाँ वो चाहा कर भी इस आप को आपके permission के विना delete नहीं कर सकता है क्योंकि वहाँ पर उसे मांगा जाएगा एक password और password सिफ आपके पास होगा इसलिए वो password आप बच्चे के साथ मत share कर लेगा जिससे वो अपने mobile से इस आप को delete नह क्विकली बताना चाहूंगी कि आपको कैसे कैसे help मिल सकती है इस आपके मदब से सबसे पहले तो cyber bullying जो चीज होती है आप सभी को पता ही होगा मुझे इतनी ज़्यादा detail में इस चीज को आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है इन सारे चीजों से आपका बच्चा बहुत उसके बाद location tracking में भी यह आपको पूरी तरह से help करेगा अगर आपका बच्चा कहीं जा रहा है तो वो इस समय कहा पर है कहा है कहा नहीं है हर एक चीज आपको इस location tracking से पता चलेगी जिसकी वज़े से आप सब के लिए यह काफी ज़्यादा अराम डायक हो जाएगा कि आपक बहुत अच्छा feature है कई बार बहुत सारे जो app है जो हमारे बच्चों के लिए safe नहीं है वो आप वहाँ पर mention करके block कर सकते हैं जिसे आपका बच्चा install नहीं कर पाएगा साथे साथ अगर आपका बच्चा कोई game बहुत ज़्यादा खेल रहा है तो आप उसे अपने according block कर सकत है यह सारी चीजों से आपकी life भी असान हो जाएगी और आपका बच्चा भी बहुत ज़्यादा mobile में नहीं रहेगा उसी के बाद web filtering में भी यह बहुत ज़्यादा काम आएगा क्योंकि यह decide करेगा और आप decide करोगे कि आप क्या बच्चा कौन सी चीज़े web पर देख सकता है web पर आजकल बहुत सारी ऐसी चीज़े है जो अचली हमारे बच्चों की safe नहीं है तो उन सारी चीजों से आप अपने बच्चे को दूर रख सकते हैं साथी साथ आप यह जो फेमी आप है इसकी मदद से अपने बच्चे को screen time दे सकते हैं जैसे अगर रात में आपका screen time की वज़े से उसे मतलब access नहीं दे सकते हैं तो रात में definitely वह सोएगा कुछ और नहीं करेगा और साथी साथ screen time की वज़े से आप और काम कर सकते हैं कि जैसे बच्चे चोटे जैसे मेरी बेटी 7 साल की है तो जब वह मोबाइल बहुत ज़्यादा देखती है तो मैं उसे ब चोगे लिए यह screen time वाला option बहुत बेस्ट है हम parents के लिए तो ऐसे ही बहुत सारे और features है जो आपको इस app के through मिलेंगे आप सभी को हर एक चीज की जो detail है एकदम detail में मिलेगी इसलिए अब आप अपने बच्चे को बहुत ही मतलब relax होकर एक smartphone दे सकते हैं क्योंकि smartphone आपके करता है कि बहुत ज़्यादा harmful है पर आपको भी इसके importance बता है आप चाहते हो कि आपके बच्चे safe रहे तो आप एक mobile देते हो जिससे आपको पता रहेगी बच्चा क्या है क्या है पर उसका कही बच्चा कुछ और use ना कर ले ये भी मन में कही ना कही रहता है इसलिए ये जो आप है हर एक parent के हाथ में होना ही चाहिए mobile में होना ही चाहिए क्योंकि really believe me ये आपकी life को काफी sorted बना देगा और tension free भी बना देगा so don't worry about anything सारी links सारी details मैंने नीचे description box में mention किये check ज़रूर करिएगा और ये app सची में मैं आपको बोल सकती हूँ कि parent control app है जिसको आप totally trust कर सकते हैं so friends I really hope कि आपको ये video useful लगा होगा अगर लगा है तो इस video को like करतीजिये और नीचे description box को पक्का check करेगा कुछ भी question है तो comment box में मुझे पक्का पुछेगा मैं मिलती हूँ आपको ऐसे ही अच्छे से useful video के साथ तब देखी लिए bye take care